C I E T N C E R T द्वार प्रस्तुत है कक्षा ग्यारह की हिंदी की पाठ्थे पुस्तक वितान भाग एक प्रस्तुत है पाठ्थ राजस्थान की रजत बूंदें प्रिष्ठ संख्या 9 से 20 तक लेखक अनुपम मिश्र लेखक परिचे अनुपम मिश्र जन्म सन 1948 जन्म वर्धा महराष्ट्र में परियावरन संबंधी मुद्दों पर 20 पुस्तकों का लेखन जिन में आज भी खरे हैं तालाब और राजस्थान की रजत बूंदें विशेश चर्चित परियावरन संबंधी कई आंदोलनों से न केवल घनिष्ट रूप से जुड़े रहे हैं बलकि लोगों को जागरू करने के लिए मुहिम भी चलाई सन 1947 से गांधिव शान्ती प्रतिष्ठान के परियावरन कक्ष से संबध्ध प्रस्तोथ है पाट राजस्थान की रजत बूंदें पसीने में तरबतर चेलवाजी कुई के भीतर काम कर रहे हैं कोई 30-35 हाथ गहरी खुदाई हो चुकी है अब भीतर गर्मी बढ़ती ही जाएगी कोई का व्यास घेरा बहुत ही संकरा है उखरूं बैठे चेलवाजी की पीठ और च्छाती से एक-एक हाथ की दूरी पर मिट्टी है इतनी संकरी जगहे में खोधने का काम कुलहाडी या फावडे से नहीं हो सकता खुदाई यहां बसॉली से की जा रही है बसॉली छोटी डंडी का छोटे फावडे जैसा औजार होता है नुकीला फल लोहे का और हत्था लकडी का कोई की गहराई में चल रहे महनती काम पर वहां की गर्मी का असर पड़ेगा गर्मी कम करने के लिए उपर जमीन पर खड़े लोग बीच बीच में मुठी भर रेत बहुत जोर के साथ नीचे फेंकते हैं इस से उपर की ताजी हवा नीचे फिकाती है और गहराई में जमा दम घूटू गरम हवा उपर लोटती है इतने उपर से फेंकी जा रही रेत के कण नीचे काम कर रहे चेल वाजी के सिर पर लग सकते हैं इसलिए वे अपने सिर पर कांसे, पीतल या अन्य किसी धातू का एक बरतन तोप की तरह पहने हुए हैं नीचे थोड़ी खुदाई हो जाने के बाद, चेल वाजी के पंजों के आसपास मलबा जमा हो गया है उपर रसी से एक छोटा सा डूल या बाल्टी उतारी जाती है, मिट्टी उसमें भर दी जाती है पूरी सावधानी के साथ उपर खींचते समय भी बाल्टी में से कुछ रेत, कंकड पत्थर नीचे गिर सकते हैं टोप इनसे भी चेल वाजी का सिर बचाएगा चेल वाजी यानि चेजारो कुई की खुदाई और एक विशेश तरहे की चिनाई करने वाले दक्षतम लोग ये काम चेजा कहलाता है चेजारो जिस कुई को बना रहे हैं, वह भी कोई साधारन धाचा नहीं है कुई यानि बहुत ही छोटा सा कुवा कुवा पुलिंग है, कुई स्त्रीलिंग है ये छोटी भी केवल व्यास में ही है गहराई तो इस कुई की कहीं से कम नहीं राजस्थान में अलग-अलग स्थानों पर एक विशेश कारण से कुईयों की गहराई कुछ कम ज्यादा होती है कुई एक और अर्थ में कुए से बिलकुल अलग है कुवा भूजल को पाने के लिए बनता है पर कुई भूजल से ठीक वैसे नहीं जुडती जैसे कुवा जुडता है कुई वर्षा के जल को बड़े विचित्र धंक से समेठती है तब भी जब वर्षा ही नहीं होती यानि कुई में न तो सतह पर बहने वाला पानी है न भूजल है यह तो नेत नेती जैसा कुछ पेचीदा मामला है मरू भूमी में रेत का विस्तार और गहराई अथाह है यहां वर्षा अधिक मात्रा में भी हो तो उसे भूमी में समा जाने में देर नहीं लगती पर कहीं कहीं मरू भूमी में रेत की सतह के नीचे प्राई 10-15 हाथ से 50-60 हाथ नीचे खड़िया पत्थर की एक पट्टी चलती है यह पट्टी जहां भी है काफी लंबी चोड़ी है पर रेत के नीचे दबी रहने के कारण उपर से दिखती नहीं है ऐसे क्षित्रों में बड़े कुएं खोदते समय मिट्टी में हो रहे परिवर्तन से खड़िया पत्टी का पता चल जाता है बड़े कुओं में पानी तो देड़ सौ दो सौ हाथ पर निकल ही आता है पर वह प्राय खारा होता है इसलिए पीने के काम में नहीं आ सकता बस तब इन क्षित्रों में कुईया बनाई जाती है पट्टी खोजने में पीडियों का अनुभव भी काम आता है बरसात का पानी किसी क्षित्र में एकदम बैठे नहीं तो पता चल जाता है कि रेथ के नीचे ऐसी पट्टी चल रही है यह पट्टी वर्षा के जल को गहरे खारे भूजल तक जाकर मिलने से रोकती है ऐसी स्थिती में उस बड़क शित्र में बरसा पानी भूमी की रेतिली सतह है और नीचे चल रही पत्थरीली पट्टी के बीच अटक कर नमी की तरह फैल जाता है तेज पढ़ने वाली गर्मी में इस नमी की भाप बनकर उड़ जाने की आशंका उठ सकती है पर ऐसे क्षेत्रों में प्रक्रती की एक और अनोखी उदारता काम करती है रेत के कन बहुत ही बारीक होते हैं वे अन्यत्र मिलने वाली मिट्टी के कनों की तरह एक दूसरे से चिपकते नहीं जहां लगाव है वहां अलगाव भी होता है जिस मिट्टी के कण परस पर चिपकते हैं वे अपनी जगहे भी छोड़ते हैं और इसलिए वहां कुछ स्थान खाली छूट जाता है जैसे दोमट या काली मिट्टी के क्षेतर में गुजरात, मध्यप्रदीश, महराष्ट, बिहार आदी में वर्षा बंद होने के बाद धूप निकलने पर मिट्टी के कण चिपकने लगते हैं और धर्ती में, खेत और आंगन में दरारें पढ़ जाती हैं धर्ती की संचित नमी, इन दरारों से गर्मी पढ़ते ही वाश्प बनकर वापस वातावरण में लोटने लगती हैं, पर यहां बिखरे रहने में ही संगठन है मरू भूमी में रेत के कण समान रूप से बिखरे रहते हैं, यहां परस पर लगाव नहीं, इसलिए अलगाव भी नहीं होता पानी गिरने पर कण थोड़े भारी हो जाते हैं, पर अपनी जगह नहीं छोड़ते इसलिए मरू भूमी में धर्ती पर दरारे नहीं पड़ती भीतर समाया वर्षा का जल भीतर ही बना रहता है एक तरफ थोड़े नीचे चल रही पट्टी इसकी रखवाली करती है तो दूसरी तरफ उपर रेत के असंखे कणों का कड़ा पहरा बैठा रहता है इस हिस्से में बर्षी बूंद बूंद रेत में समा कर नमी में बदल जाती है अब यहां कुई बन जाए तो उसका पेट उसकी खाली जगहे चारों तरफ रेत में समाई नमी को फिर से बूंदों में बदलती है बूंद बूंद रिस्ती है और कुई में पानी जमा होने लगता है खारे पानी के सागर में अमरित जैसा मीठा पानी इस अमरित को पानी के लिए मरु भूमी के समाज ने खोब मन्थन किया है अपने अनुभवों को व्यवहार में उतारने का पूरा एक शास्त्र विक्सित किया है इस शास्त्र ने समाज के लिए उपलब्ध पानी को तीन रूपों में बाटा है पहला रूप है पालर पानी यानि सीधे बरसात से मिलने वाला पानी यह धरातल पर बहता है और इसे नदी तालाब आदी में रोका जाता है यहां आदी शब्द में भी बहुत कुछ छिपा है उसका पूरा विवरन आगे कहीं और मिलेगा पानी का दूसरा रूप पाताल पानी कहलाता है यह वही भूजल है जो कुओं में से निकाला जाता है पालर पानी और पाताल पानी के बीच पानी का तीसरा रूप है रेजानी पानी धरातल से नीचे उत्रा लेकिन पाताल में ना मिल पाया पानी रेजानी है वर्षा की मात्रा नापने में भी इंच या सेंटी मीटर नहीं बलकि रेजा शब्द का उप्योग होता है और रेजा का माप धरातल पर हुई वर्षा को नहीं, धरातल में समाई वर्षा को नापता है मरू भूमी में पानी इतना गिरे कि पांच अंगुल भीतर समाजाए तो उस दिन की वर्षा को पांच अंगुल रेजो कहेंगे रेजानी पानी खड़िया पत्टी के कारण पाताली पानी से अलग बना रहता है ऐसी पट्टी के अभाव में रेजानी पानी धीरे धीरे नीचे जाकर पाताली पानी में मिलकर अपना विशिष्ट रूप खो देता है यदि किसी जगह भूजल पाताली पानी खारा है तो रेजानी पानी भी उसमें मिलकर खारा हो जाता है इस विशिष्ट रेजानी पानी को समेट सकने वाली कुई बनाना सचमुच एक विशिष्ट कला है चार-पांच हाथ के व्यास की कुई को तीस से साथ पैंसट हाथ की गहराई तक उतारने वाले चेजारो कुशलता और सावधानी की पूरी उचाई नापते हैं चेजो यानि चिनाई का श्रिष्ट तम काम कुई का प्राण है इसमें थोड़ी सी भी चूक चेजारो के प्राण ले सकती है हर दिन थोड़ी थोड़ी खुदाई होती है, डोल से मलबा निकाला जाता है, और फिर आगे की खुदाई रोक कर अब तक हो चुके काम की चिनाई की जाती है, ताकि मिट्टी भसके धसे नहीं बीस-पचीस हाथ की गहराई तक जाते जाते गर्मी बढ़ती जाती है, और हवा भी कम होने लगती है, तब उपर से मुठी भर भर कर रेत नीचे तेजी से फेंकी जाती है मरू भूमी में जो हवा रेत के विशाल टीलों तक को यहां से वहां उड़ा देती है, वही हवा यहां कुई की गहराई में एक मुठी रेत से उड़ने लगती है, और पसीने में नहा रहे चेलवाजी को राहत दे जाती है कुछ जगहों पर कुई बनाने का यह कठिन काम और भी कठिन हो जाता है, किसी किसी जगह इट की चिनाई से मिट्टी को रोकना संभव नहीं हो पाता, तब कुई को रस्य से बांधा जाता है पहले दिन कुई खोदने के साथ साथ खीप नाम की घास का धेर जमा कर लिया जाता है, चेजारों खुदाई शुरू करते हैं, और बाकी लोग खीप की घास से कोई तीन अंगुल मोटा रस्सा बटने लगते हैं पहले दिन का काम पूरा होते होते कुई कोई दस हाथ गहरी हो जाती है, इसके तल पर दिवार के साथ सटा कर रस्से का पहला गोला बिच्छाया जाता है, और फिर उसके उपर दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरहे उपर आते जाते हैं खीप घास से बना खुरदरा मोटा रस्सा हर घेरे पर अपना वजन डालता है, और बटी हुई लड़ियां एक दूसरे में फंस कर मजबूती से एक के उपर एक बैठती जाती हैं, रस्से का आखरी छोर उपर रहता है अगले दिन फिर कुछ हाथ मिट्टी, खोदी जाती है, और रस्से की पहले दिन जमाई गई कुंडली, दूसरे दिन खोदी गई जगहें में सरका दी जाती है उपर छूटी दिवार में अब नया रस्सा बांधा जाता है, रस्से की कुंडली को टिकाए रखने के लिए बीच बीच में कहीं कहीं चिनाई भी करते जाते हैं लगभग पांच हाथ के व्यास की कुई में रस्से की एक ही कुंडली का सिर्फ एक घेरा बनाने के लिए लगभग पंद्रे हाथ लंबा रस्सा चाहिए एक हाथ की गहराई में रस्य के आठ दस लपेटे खप जाते हैं और इतने में ही रस्य की कुल लंबाई डेड़ सो हाथ हो जाती है अब यदि तीस हाथ गहरी कुई की मिट्टी को थामने के लिए रस्य बांधना पड़े तो रस्य की लंबाई चार हजार हाथ के आसपास बैठती है नए लोगों को तो समझ में भी नहीं आएगा कि यहां कुई खुद रही है कि रस्य बन रहा है कहीं कहीं न तो ज्यादा पत्थर मिलता है न खीप ही लेकिन रेजानी पानी है तो वहां भी कुईयां जरूर बनती है ऐसी जगहों पर भीतर की चुनाई लकडी के लंबे लठों से की जाती है लठे अरणी बन यानि कैर बावल या कुमबट के पेड़ों की डगालों से बनाए जाते है इस काम के लिए सबसे उम्दा लकडी अरणी की ही है पर उम्दा या मध्यम दर्जे की लकडी ना मिल पाए तो आक तक से भी काम लिया जाता है लठे नीचे से उपर की ओर एक दूसरे में फसा कर सीधे खड़े किये जाते हैं फिर इन्हें खीप की रसी से बांधा जाता है कहीं कहीं चग की रसी भी काम में लाते हैं यह बंधाई भी कुंडली का आकार लेती है इसलिए इसे सापणी भी कहते हैं नीचे खुदाई और चिनाई का काम कर रहे चेल वाजी को मिट्टी की खुब पर रख रहती है खड़िया पत्थर की पट्टी आते ही सारा काम रुक जाता है इस खशन नीचे धार लग जाती है चेजारो उपर आ जाते हैं कोई की सफलता यानी सजलता उत्सव का अवसर बन जाती है यो तो पहले दिन से काम करने वालों का विशेश ध्यान रखना यहां की परमपरा रही है पर काम पूरा होने पर तो विशेश भोज का आयोजन होता था चेल वाजी को विदाई के समय तरह तरह की भेंट दी जाती थी चेजारों के साथ गाउं का यह संबंध उसी दिन नहीं तूट जाता था आच प्रथा से उन्हें वर्ष भर के तीज त्योहरों में विवह जैसे मंगल अवसरों पर नेग भेंट दी जाती और फसल आने पर खलियान में उनके नाम से अनाज का एक अलग धेर भी लगता था अब सिर्फ मजदूरी देकर भी काम करने का रिवाज आ गया है कई जगहों पर चेजारों के बदले सामान्य ग्रिहस्त भी इस विशिष्ट कला में कुशल बन जाते थे जैसल मेर के अनेक गावों में पालीवाल ब्रह्मनों और मेगवालों अब अनुसूचित जाती के अंतरगत के हाथों से सौ दो सो बरस पहले बनी पार या कुईयां आज भी बिना थके पानी जुटा रही है कुई का मुँ छोटा रखने के तीन बड़े कारण हैं रेत में जमा नमी से पानी की बूंदें बहुत धीरे-धीरे रिस्ती हैं दिन भर में एक कुईय मुश्किल से इतना ही पानी जमा कर पाती है कि उससे दो तीन घड़े भर सकें कुई के तल पर पानी की मात्रा इतनी कम होती है कि यदि कुई का व्यास बड़ा हो तो कम मात्रा का पानी ज्यादा फैल जाएगा और तब उसे उपर निकालना संभव नहीं होगा छोटे व्यास की कुई में धीरे धीरे रिसकर आ रहा पानी दो चार हाथ की उंचाई ले लेता है कई जगहों पर कुई से पानी निकालते समय छोटी बाल्टी के बदले छोटी चड़स का उप्योग भी इसी कारण से किया जाता है धातू की बाल्टी पानी में आसानी से डूबती नहीं पर मोटे कपड़े या चमड़े की चड़स के मुह पर लोही का वजनी कड़ा बंधा होता है चडस पानी से टकराता है उपर का वजनी भाग नीचे के भाग पर गिरता है और इस तरहे कम मात्रा के पानी में भी ठीक से दूब जाता है भर जाने के बाद उपर उठते ही चडस अपना पूरा आकार ले लेता है पिछले दौर में ऐसे कुछ गावों के आसपास से सड़के निकली हैं ट्रक दोड़े हैं ट्रकों की फटी ट्यूब से भी छोटी चडसी बनने लगी हैं कुई के व्यास का संबंध इन क्षेत्रों में पढ़ने वाली तेज गर्मी से भी है व्यास बड़ा हो तो कुई के भीतर पानी ज्यादा फैल जाएगा बड़ा व्यास पानी को भाप बनकर उड़ने से रोक नहीं पाएगा कुई को उसके पानी को साफ रखने के लिए उसे ढख कर रखना जरूरी है छोटे मुह को ढखना सरल होता है हरे कुई पर लकडी के बने ढखकन ढखके मिलेंगे कहीं कहीं खसकी टटी की तरह घास फूस या छोटी छोटी तहनीों से बने ढखकनों का भी उप्योग किया जाता है जहां नई सडके निकली हैं और इस तरह नए और अपरिचित लोगों की आवक जावक भी बढ़ गई है वहां अमरित जैसे इस मीठे पानी की सुरक्षा भी करनी पड़ती है इन इलाकों में कई कुईयों के ढखकनों पर छोटे छोटे ताले भी लगने लगे हैं ताले कुई के ऊपर पानी खींचने के लिए लगी घिरनी चक्री पर भी लगाई जाते हैं कुई गहरी बने तो पानी खींचने की सुविधा के लिए उसके ऊपर घिरनी या चक्री भी लगाई जाती हैं यह गरेडी, चर्खी या फरेडी भी कहलाती है फरेडी लोही की दो भुजाओं पर भी लगती है लेकिन प्राय यह गुलेल के आकार के एक मजबूत तने को काट कर उसमें आरपार छेद बना कर लगाई जाती है इसे ओडाक कहते हैं ओडाक और चर्खी के बिना इतनी गहरी और संकरी कुई से पानी निकालना बहुत कठिन काम बन सकता है ओडाक और चर्खी चर्खी को यहां वहां बिना टकराए सीधे ऊपर तकलाती है पानी बीच में छलक कर गिरता नहीं वजन खीचने में तो इससे सुविधा रहती ही है खड़िया पत्थर की पट्टी एक बड़े भाग से गुजरती है इसलिए उस पूरे हिस्से में एक के बाद एक कुई बनती जाती है ऐसे क्षित्र में एक बड़े साफ सुथ्रे मैदान में 30-40 कुईयां भी मिल जाती है हर घर की एक कुई परिवार बड़ा हो तो एक से अधिक भी निजी और सार्वजनिक संपत्ती का विभाजन करने वाली मोटी रेखा कुई के मामले में बड़े विचित्र धंग से मिट जाती है हर एक की अपनी अपनी कुई है उसे बनाने और उससे पानी लेने का हक उसका अपना हक है लेकिन कुई जिस कुई जिस कुशेत्र में बनती है वह गाओं समाज की सार्वजनिक जमीन है उस जगह बरसने वाला पानी ही बाद में वर्ष भर नमी की तरह सुरक्षित रहेगा और इसी नमी से साल भर कुईयों में पानी भरेगा नमी की मात्रा तो वहां हो चुकी वर्षा से तै हो गई है अब उस कुशेत्र में बनने वाली हर नई कुई का अर्थ है पहले से तै नमी का बटवारा इसलिए निजी होते हुए भी सार्वजनिक शेत्र में बनी कुईयों पर ग्राम समाज का अंकुष लगा रहता है बहुत जरूरत पढ़ने पर ही समाज नई कुई के लिए अपनी स्विक्रती देता है हर दिन सोने का एक अंडा देने वाली मुर्गी की चेर परीचित कहानी को जमीन पर उतारती है कुई इस से दिन भर में बस दो तीन घड़ा मीठा पानी निकाला जा सकता है इसलिए प्राय पूरा गाउं गोधुली बेला में कुईयों पर आता है तब मेला सा लग जाता है गाउं से सटे मैदान में तीस चालिस कुईयों पर एक साथ घूमती घिर्नियों का स्वर गोचर से लोट रहे पशुओं की घंटियों और रंभाने की आवाज में समा जाता है दो तीन घड़े भर जाने पर डोल और रस्यां समेट ली जाती हैं कुईयों के धकन वापस बंद हो जाते हैं रात भर और अगले दिन भर कुईयां आराम करेंगी रेत के नीचे सब जगह खड़िया की पट्टी नहीं है इसलिए कुई भी पूरे राजस्थान में नहीं मिलेगी चुरू, बीकानीर, जैसलमेर और बाड मेर के कईक शित्रों में यह पट्टी चलती है इसी कारण वहां गाउं-गाउं में कुईयां ही कुईयां है जैसलमेर जिले के एक गाउं-खड़ेरों की धानी में तो 120 कुईयां थी लोग इस खशित्र को 26 अर्थात 6 गुणा 20 के नाम से जानते थे कहीं-कहीं इन्हें पार भी कहते हैं जैसलमेर तथा बाड मेर के कई गाउं पार के कारण ही आबाद हैं और इसलिए उन गाउं के नाम भी पार पर ही हैं जैसे जानरे आलोपार और सिर्गू आलोपार अलग-अलग जगहों पर खड़िया पट्टी के भी अलग-अलग नाम हैं कहीं यह चारोली है तो कहीं धाधडो, धड़धडो, कहीं पर बिट्टूरो बल्यों के नाम से भी जानी जाती है तो कहीं इस पट्टी का नाम केवल खड़ी भी है और इसी खड़ी के बल पर खारे पानी के बीच मीठा पानी देती खड़ी रहती है कुईं शब्द अर्थ उकुरू अर्थात उकुरू बैठना पंजे के बल घुटने मोड कर बैठना खीप अर्थात एक प्रकार की घास जिसके रेशों से रस्सी बनाई जाती है डगालों अर्थात तना या मोटी टहनिया आजप्रथा अर्थात इस प्रथा के अंतरगत कुईं खूदने वालों को वर्ष भर सम्मानित किया जाता है अभ्यास प्रश्न एक राजस्थान में कुईं किसे कहते हैं इसकी गहराई और व्यास तथा सामानिय कुऊं की गहराई और व्यास में क्या अंतर होता है प्रश्न दो दिनों दिन बढ़ती पानी की समस्या से निपटने में यह पाठ आपकी कैसे मदद कर सकता है तथा देश के अन्य राज्यों में इसके लिए क्या उपाए हो रहे हैं जाने और लिखें प्रश्न तीन चेजारों के साथ गाउं समाज के व्यवहार में पहले की तुलना में आज क्या फर्क आया है पाठ के आधार पर बताईए प्रश्न चार निजी होते हुए भी सार्व जनिक शेत्र में कुईयों पर ग्राम समाज का अंकुश लगा रहता है लेखक ने ऐसा क्यों कहा होगा प्रश्न पाँच कोई निर्मान से संबंधित निम्न शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त करें पालर पानी पाताल पानी रेजानी पानी अभी आप सुन रह थे कक्षा 11 की हिंदी की पाठे पुस्तक वितान भाग 1 प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत